Welcome to WHEELZ since 2020. Before we start, please subscribe and press the bell icon.
Hello everyone and welcome to my channel WHEELZ since 2020। तो गाइस, वीडियो का टाइटल देखे आप लोगों को पता चल ही चुका होगा कि आज हम लोग किस गाड़ी के बारे में बात करने वाले हैं। तो दोस्तों, ये है आप लोगों का the all new Skoda Slavia। जो दोस्तों स्कोडा इंडिया बहुत जल्द इस गाड़ी को लॉन्च करने वाला है इंडिया में। तो, तो गाइस, जिन लोगों को पता नहीं है, स्कोडा जो है एक चेक रिपब्लिक का ब्रांड है, यूरोपियन कंट्रीज़ का ब्रांड, ग्लोबली काफ़ी ज़्यादा फेमस है। इंटरनेशनल मार्केट में हर साल इसकी बहुत सारी गाड़ियाँ जो है वो सेल हो रही है एंड इंडिया में भी बहुत सारी गाड़ियाँ इसकी सेल होती है। एंड दोस्तों, आज हम लोग बात करने वाले हैं स्कोडा के स्लाविया के बारे में, जो कि एक स्कोडा की अपकमिंग सेडान है, जो प्लेस होगी दोस्तों आप लोगों की Skoda Rapid and Skoda Octavia के बीच में। अभी दोस्तों स्कोडा के ऑलरेडी दो कार्स जो हैं लाइनअप में हैं, तीन कार्स एक्चुअली लाइनअप में हैं। एक है आप लोगों का स्कोडा कुशाक, जिसे रिवील किया जा चुका है, लेकिन उसका प्राइसेस अनाउंसमेंट होना बाकी है, इसे इसी जून को अनाउंस किया जाएगा। स्कोडा कुशाक जो है आप लोग इसका review वीडियो देख चुके होंगे। अगर आप लोगों ने उसका review वीडियो नहीं देखा तो आप लोग मेरे चैनल में जाके उस गाड़ी के review वीडियो देख सकते हैं। एंड गाइस, स्कोडा ऑक्टाविया जो है उसे भी जून में ही रिवील करने वाला है स्कोडा इंडियन मार्केट के लिए। एंड दोस्तों, उसके बाद आप लोगों का स्कोडा कोडियक न्यू कोडियक आएगा इंडियन मार्केट के लिए। फिर आप लोगों का 2022 में यानी कि 2022 में जो है Skoda Slavia आएगा। ये गाड़ी आप लोग इमेजेस देख रहे हैं, स्पोर्टेड किए गए टेस्टिंग इमेजेस आपके स्क्रीन पे दिखा गए हैं। तो गाइस, जैसा कि स्कोडा कुशाक जो है आप लोगों ने देखा होगा, इसका लुक जो है काफ़ी हद तक सिमिलर रहता है आप लोगों का स्कोडा कामिक के साथ। कामिक जो है वो इंटरनेशनल मार्केट में लॉन्च हुई थी। एंड दोस्तों, उसी प्लेटफॉर्म पे ही आप लोगों का स्कोडा कुशाक को बनाया गया है, स्लाइटली चेंजेस के साथ आपको वो इंडिया में दिया गया है पर पर्टिकुलरली इंडियन मार्केट। एंड उसी तरह Skoda Slavia जो है वो भी आप लोगों को जो न्यू जनरेशन रैपिड है जिसे रशिया में लॉन्च किया गया है, आप लोगों ने देखा होगा।
उसी के ऊपर प्लेटफॉर्म के ऊपर बेस्ड है। एंड दोस्तों, काफ़ी हद तक जो Skoda Slavia है, उसका लुक भी सिमिलर रहेगा न्यू जनरेशन रैपिड के साथ। थोड़े बहुत कॉस्मेटिक चेंजेस देखने को मिलेंगे। एंड बाकी dimension wise and feature wise काफ़ी हद तक वो दोनों सेम ही रहेंगे। Skoda Slavia जो है, वो आप लोगों का स्कोडा रैपिड से 40 एम एम लॉन्गर होगा। जी दोस्तों, इसका लेंथ जो होगा आप लोगों को four thousand four hundred eighty M M के आसपास। एंड गाइस इसमें जो आप लोगों का विड्थ है, वो भी इंक्रीज़ किया जाएगा nearly fifty M M as compare to Skoda Rapid. And इस साथ के इसके साथ साथ मैं आप लोग बता दूं, इस गाड़ी में आप लोगों को सेगमेंट की बेस्ट व्हील बेस मिलेगी, जो स्कोडा क्लेम करती है, वह आप लोगों का 2651 mm का व्हील बेस इस गाड़ी में आप लोगों को प्रोवाइड किया जाएगा। ये जो गाड़ी है Skoda Slavia, ये आप लोगों का बेस्ट होगा स्कोडा के M Q B A zero India platform पे। इसी प्लेटफॉर्म पे आप लोगों का स्कोडा का कुशाक भी बेस्ट है। जैसा कि मैंने आप लोगों से कहा कि ये आप लोगों का स्कोडा रैपिड एंड आप लोगों का स्कोडा ऑक्टाविया के ब्लीज प्लेस होगा। तो गाइस इसमें आप लोगों को काफ़ी सारे न्यू फीचर देखने को मिलेंगे, जो कि आप लोगों को स्कोडा रैपिड में देखने को नहीं मिलता है। जैसे कि जो इंडिया में हाईएस्ट डिमांड रहता है एक सनरूफ की, आपको एक इलेक्ट्रिक सनरूफ देखने को मिलेगी। उसका साइज आप लोग लगभग अंदाज़ा लगा सकते हैं, आप लोगों को स्कोडा कुशाक के जैसा ही होगा। इन साथ ही साथ गाड़ी में आप लोगों को गाइस जो है न्यू वेंटिलेटेड सीट्स देखने को मिलेंगे, एम्बिएंट लाइटिंग देखने को मिलेगी। साथ ही साथ आप लोगों को सिक्स स्पीकर एंड सबवूफर दिया जाएगा, जैसे स्कोडा कुशाक में दिया जाता है। एंड दोस्तों, इसके साथ साथ आपको वेंटिलेटेड सीट्स, एक ten point two five inch के इंफोटेनमेंट स्क्रीन जैसे कि स्कोडा कुशाक में देखने को मिलता है, एग्जैक्टली उसी टाइप का वायरलेस कनेक्टेड टेक के साथ आपको दिया जाएगा। फ्लोटिंग स्क्रीन आपको मिलेगी स्कोडा कुशाक के जैसा। एंड दोस्तों, wireless charging, ambient lighting, cruise control, ये सब चीज़ें आपको गाड़ी में मिलेगी। Android Auto, Apple CarPlay, GPS navigation, साथ ही साथ स्कोडा की कनेक्टेड टेक। एंड दोस्तों, आप लोगों को इलेक्ट्रॉनिक स्टेबिलिटी प्रोग्राम, गाड़ी में सिक्स एयरबैग्स, ये सब चीज़ें आप लोगों को गाड़ी में देखने को मिलेगी। एंड एक बड़ी सी बूट भी देखने को मिलेगी गाड़ी में, नियरली 500 लीटर आपको बूट स्पेस गाड़ी में दिया जाएगा।
तो ओवरऑल दोस्तों बात करें, काफ़ी सारी न्यू चीज़ें के साथ ये गाड़ी जो है आप लोगों को दी जाएगी इंडियन मार्केट के लिए। एंड इसमें एक स्पेशल एडिशन भी आ सकता है, जैसे कि आप लोगों का स्कोडा रैपिड का मोंटे कार्लो का एडिशन आता है, उसी तरह की आप लोगों को इसमें भी आ सकता है, जिसमें आप लोगों को ब्लैक कलर की glossy wheels, black roof and black grille Skoda के देखने को मिलेगा। ये सब चीज़ें आप लोगों को उस गाड़ी में देखने को मिल सकता है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही इन्फॉर्मेशन था आप लोगों के लिए। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को हमारे वीडियो अच्छा लगा होगा। एक और चीज़ दोस्तों, अगर इसके इंजन की बात करें तो आप लोगों को इसमें स्कोडा का जो कुशाक के इंजन है वही इंजन आप लोगों को इसमें देखने को मिलेगा। एक आप लोगों का one litre three cylinder B S six four stroke petrol engine देखने को मिलेगी, जो कि आप लोगों का वन थाउजेंड सी सी का होगा। एग्जैक्टली बात करें तो nine hundred ninety nine C C का, जिसमें आप लोगों को सिक्स स्पीड मैनुअल एंड साथ ही साथ सिक्स स्पीड ऑटोमेटिक आप लोगों को प्रोवाइड की जाएगी। एंड दूसरा जो होगा वो आप लोगों का one point five litre turbo petrol होगा, यानी कि पंद्रह सौ सी सी का four cylinder B S six four stroke petrol engine, जो कि आप लोगों को guys six speed manual and torque convertible के साथ प्रोवाइड किया जाएगा ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन, यानी कि D S G gear box. And दोस्तों जो one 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 litre engine होगा वो आप लोगों को नियरली वन फिफ्टीन पी एस की पावर प्रोवाइड करेगा। एंड जो one point five litre engine होगा वो आप लोगों को वन फिफ्टी पी एस की पावर प्रोवाइड करेगा। तो फाइनल गाइस आज के इस वीडियो में इतना ही इन्फॉर्मेशन था आप लोगों के लिए। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को हमारे वीडियो अच्छा लगा होगा। आप लोगों को हमारा वीडियो कैसा लगा आप लोग प्लीज़ कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा। इन साथ ही साथ दोस्तों प्लीज़ इस वीडियो को लाइक एंड शेयर भी कर दीजिएगा। गाइस अगर आप लोग इस गाड़ी के बारे में और कुछ पूछना चाहते हैं और कुछ जानना चाहते हैं इस गाड़ी के बारे में तो कमेंट में जाके मुझे पूछ सकते हैं। मैं आप लोगों के सवालों के जवाब जो है आप लोगों को कमेंट में ही ज़रूर दे दूँगा। इन साथ ही साथ दोस्तों अगर आप लोग किसी और गाड़ी का रिव्यू देखना चाहते हैं तो वो भी आप लोग कमेंट में जाके मुझे बता सकते हैं। मैं उन गाड़ियों का रिव्यू वीडियो बना के आप लोगों के लिए अपने चैनल में ज़रूर डाल दूँगा। एंड आप लोगों को ये गाड़ी कैसी लगी ये भी कमेंट करके बताना ना भूलिएगा। तो फाइनल गाइस अब इस वीडियो को एंड करने का वक्त आ चुका है।
लेकिन दोस्तों, वीडियो को एंड करने से पहले अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं एंड दोस्तों पहली बार के लिए आए हैं तो प्लीज़ गाइस हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा एंड साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि हमारे हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे एंड ऐसे ही अमेजिंग वीडियोस आप लोग आगे भी हमारे चैनल पे देख सकें। तो फाइनल गाइस अब इस वीडियो को एंड करने का वक्त आ चुका है। तो thank you everyone for watching this video. Goodbye friends and take care.